वीडियो देखते हुए ब्रेक आए, मजा नहीं आता।
अभी डाउनलोड करें तक ऐप।
supreme court में कल की तरह जबरदस्त हलचल होगी, क्योंकि अब से ठीक एक घंटे बाद सुनवाई शुरू होनी है। पल पल की खबर हमारे सहयोगी जो वहां अंदर से मौजूद होंगे हमें देते रहेंगे। लेकिन इस बीच आपको बता दें, बड़ी खबर के साथ हम शुरुआत कर रहे हैं। एकनाथ शिंदे, एक एक करके जो जानकारी आ रही है, विधायकों का शपथ पत्र राज्यपाल के दफ्तर को सौंपने की तैयारी हो रही है, ऐसी खबर आ रही है। अदालत में सुनवाई से पहले ये पत्र सौंपा जा सकता है। तीनों ही पार्टियां मिलकर ये चिट्ठी सौंप रही है राज्यपाल यानी राजभवन को कि तीनों पार्टियां एक साथ हैं। सीधे बात करते हैं, अशोक सिंघल हमारे सहयोगी हमारे साथ इस वक्त जुड़ रहे हैं। ये दिलचस्प है कि इधर से भी हर खेमे में तैयारी हो रही है और अशोक, ये तीनों ही पार्टियां, ये देखिए बीते दिन की तस्वीर है, आदित्य ठाकरे, सुप्रिया सुले, संजय राउत सब दिख रहे हैं। अशोक, पूरी तैयारी है कि राज्यपाल के सामने हम भी दावा ठोक दें। तमाम जो विधायकों के समर्थन का पत्र है वो राज्यपाल को सौंपा जा रहा है। तैयारी यह है कि supreme court में सुनवाई से पहले डाल दें और कहें कि हम तीन पार्टियां एक साथ हैं, हमारे पास बहुमत है। अशोक।
बिल्कुल बिल्कुल अंजना, उसी दिशा में तीनों पार्टियों ने तैयारी कर ली और कल शरद पवार और उद्धव ठाकरे की मीटिंग भी हुई थी और उद्धव ठाकरे ने NCP के विधायकों को एड्रेस भी किया था, उनको विश्वास दिलाया था कि सरकार हमारी बनेगी और तीनों पार्टियां एकजुट है और उसी दिशा में ये लोग आगे बढ़ रहे हैं ताकि supreme court में जाके ये कह सकें कि हमने राज्यपाल को अपनी तीनों पार्टियों का जो गठबंधन हुआ है सहमति पत्र दे दिया है कि हम सरकार बनाने के लिए तैयार है, हमारे पास बहुमत है। तो कहीं ना कहीं कानूनी दाव पेच की जो जो बात है वो लीगल राय लेने के बाद ये कदम उठा रही है तीनों पार्टियां, ताकि supreme court की सुनवाई से पहले आ, अपना दावा भी मजबूत कर लेना चाहती हैं और supreme court में जाकर ये कह सकें कि बीजेपी के पास बहुमत नहीं और हमारे पास तीनों पार्टियां एकजुट है, हमारे पास बहुमत है। तो अंजना, कोई भी कसर कोई भी पार्टी नहीं छोड़ना चाहती है, चाहे वो शिवसेना, NCP, Congress हो, चाहे बीजेपी और अजीत पवार जो मिलकर सरकार बनाई है उनका पक्ष हो। तो दोनों खेमों में कहीं ना कहीं मजबूती दिखाने की कोशिश है कि हम हम अब उनसे मजबूत है, एक दूसरे से ज्यादा मजबूत दिखाने की कोशिश है। लेकिन देखना पड़ेगा supreme court क्या कहता है फ्लोर टेस्ट, क्योंकि NCP, Congress और शिवसेना कह रही है जल्दी से जल्दी फ्लोर टेस्ट होना चाहिए, फ्लोर टेस्ट पे पता चलेगा। उधर बीजेपी बहुत कॉन्फिडेंट है कि हमारे पास बहुमत है, NCP हमारे साथ है और अजीत पवार ने भी कल कहा था कि मैं NCP में हूं, शरद पवार हमारे लीडर है और NCP और बीजेपी की सरकार स्टेबल सरकार बनेगी और इसीलिए हम लोगों ने स्टेबल सरकार बनाने के लिए बीजेपी के साथ हम लोग गए हैं। तो दोनों पार्टियां अपने अपने दोनों खेमे अपने अपने तरीके से दावे कर रहे हैं, लेकिन साढ़े दस बजे supreme court की
ठीक है, संजय संजय जुड़ रहे हैं। अशोक अशोक बिल्कुल अशोक, अभी इस पर बैठक ही चल रही है। जानकारी आ रही है कि एकनाथ शिंदे जो कि शिवसेना की तरफ से नेता हैं, जयंत पाटिल उधर विधायक दल के नेता NCP के हैं और इधर बाला साहब थोराट जो कि Congress की तरफ से हैं, तीनों ये बैठक कर रहे हैं और ये तय कर रहे हैं कि हम कम से कम राज्यपाल के पास जाकर अपना दावा ठोक दें। संजय शर्मा, सबकी नजर आप पर रहेगी।
एक एक खबर आप बताएंगे कि क्या क्या दलीलें दी जा रही हैं और आज जब ये समर्थन की चिट्ठी, राज्यपाल के न्योते का पत्र, ये सब सामने आएगा तो थोड़ी आज की सुबह की रोशनी ऐसी फैलेगी कि हम सब समझ पाएंगे कि कौन कर रहा है ये पूरा खेल और इस खेल के पीछे की सच्चाई क्या है। संजय।
जी हाँ, बिल्कुल। अभी सारे राजनीतिक दावे किए जा रहे हैं। कुश्ती में जब कुश्ती होती है, मुकाबला होता है, तो उसमें एक मैसेज देने का एक मकसद ये होता है, मैसेज ये दिया जाता है, बड़ा पहलवान अपनी लंगोट लहरा देता है और उसके बाद ये रहता है कि अब इसको जो भी हराएगा, यानी अश्वमेध का घोड़ा की तरह। दोनों पार्टियां अपने अपने दावे कर रही हैं, लेकिन उन दावों की पुष्टि सिर्फ और सिर्फ अब सदन में, सदन के अखाड़े में होगी। वहां कौन सा पहलवान जीतता है, फिलहाल तो सारे लोग ताल ठोक रहे हैं। supreme court का जहां तक सवाल है, supreme court भी इस मामले में राज्यपाल के निर्णय को नहीं पलटना चाहता या नहीं पलट सकता है, क्योंकि राज्यपाल ने जो निर्णय कर दिया, राज्यपाल का फैसला, राज्यपाल का कदम, उन्हें इम्यूनिटी मिली होती है संविधान के अनुच्छेद तीन सौ साठ, तीन सौ इकसठ के मुताबिक, राष्ट्रपति और राज्यपाल। यानी अब फैसला तो पलटा नहीं जा सकता, लेकिन फैसले की तस्दीक सिर्फ और सिर्फ सदन में हो सकती है। जिस समय अब कोर्ट यही करेगा, मुझे यह लग रहा है कि कोर्ट इस मामले में जैसी कि पुरानी परंपरा रही है, कोर्ट फिक्स कर देगा कि कब सदन में बहुमत साबित करने का समय आएगा। उसके पहले की जो भी प्रक्रियाएं हैं, जो भी रस्म रिवाज हैं, जो भी परंपराएं हैं, उसके लिए एक समय तय कर देगा कोर्ट और ये बताएगा कि तब तक आप प्रोटेम स्पीकर चुन लीजिए, इतने समय में आप शपथ करा लीजिए। शपथ अलग अलग होगी या एक साथ ही सारे लोगों का, जैसे तीर्थ स्थानों में सारे पुरोहित एक साथ मंत्र पढ़ा देते हैं, क्या वैसा होगा, या फिर उसके बाद फिर राज्यपाल का अभिभाषण कैसे होगा और इस बीच में सदन का स्पीकर कैसे चुना जाएगा, और उसके बाद जो सदन की बैठक होगी, पहली बैठक जिसमें औपचारिक रूप से सारे विधायक वोटिंग करेंगे, यानी पहली वोटिंग वो इसी में करेंगे कि कौन किसके पाले में है। अब इसमें परंपरा, इसमें क्या प्रक्रिया तय होती है, क्या जो लोग इस प्रस्ताव के पक्ष में हैं वो इस तरफ बैठे, दूसरे लोग इस तरफ बैठे, विरोधी लोग हाथ उठाकर करें, ध्वनि मत से करें, या फिर डिवीजन होगा, ये सारी चीजें तय हो जाएंगी। यानी आज रोशनी पड़ जाएगी, ऐसी उम्मीद लग रही है कि आज जो धुंधलापन है, जो धुंध है, वो साफ हो जाएगी।
संजय संजय अभी आपको सुन रहे होंगे दर्शक, वो दर्शक भी जिन्होंने महाराष्ट्र में अभी अभी वोट दिया है, वो अपने नाखून पर लगी स्याही देख रहे होंगे कि अभी अभी वोट डाला था और ये देखिए कैसे अखाड़ा और लंगोट की कहानी चल पड़ी है, देश की सर्वोच्च अदालत तक पूरी कहानी पहुंच गई है। आप बने रहिए, जैसे ही खबर कोई होगी फौरन हाथ उठाइएगा। अशोक लगातार बने हुए हमारे साथ मुंबई से, अमन सिन्हा जी बने हुए हैं, सभी लोग हमारे साथ हैं। लेकिन इससे पहले आइए आपको सिलसिलेवार ढंग से एक बार दिखा देते हैं क्या सूरत हाल इस वक्त आज की सुबह है। सुबह साढ़े दस बजे से supreme court में सुनवाई होनी है। इधर तीनों ही पार्टियों की बैठक चल रही है। आप चेहरा जरूर शरद पवार का, उद्धव ठाकरे का देख रहे हैं, लेकिन Congress पार्टी भी शामिल है और ये तीनों ये तय कर रहे हैं कि हम समर्थन की चिट्ठी और एक साथ होकर बहुमत का दावा वाली चिट्ठी अभी से ही राजभवन पहुंचा दे supreme court की सुनवाई के पहले। दूसरी तरफ देवेंद्र फडणवीस शपथ ले चुके हैं, सरकार का काम भी कर रहे हैं। बीती रात देर लगभग ग्यारह बारह बजे तक बैठक चली, पचास मिनट की बैठक थी अजीत पवार के साथ, और उसके बाद उन्होंने कहा है कि अलग अलग जगहों पर जो काम होने हैं उन सब पर भी उन्होंने ट्वीट करके जानकारी दे दी है। अब देखिए, ये रात रात और सुबह सवेरे की सरकार चलाने की प्रक्रिया चल पड़ी है ताकि सब कुछ ऐसा लगे ताकि हम तो दिन रात लगे रहते हैं बस महाराष्ट्र की सेवा में। इधर उनको बहुमत साबित करना है, कहां से आएगा आंकड़ा। एन सी पी के तमाम विधायक होटल हयात में छिपाए गए हैं, शिवसेना के तमाम विधायक होटल ललित में। और सबसे दिलचस्प बात सुनिए, जब एन सी पी के कुछ विधायक, ये जे डब्ल्यू मैरियट में Congress के विधायक हैं, जब कुछ एन सी पी के विधायक, ये शनिवार रात की बात है, टहलने के लिए भी होटल से बाहर निकल रहे थे तो दो दो गाड़ियां उनको एस्कॉर्ट कर रही थी, पकड़ पकड़ कर उनको वापस होटल में लाया जा रहा था। ये तो नौबत है इस वक्त लोकतंत्र की, जब बहुमत का वक्त, बहुमत परीक्षण का वक्त करीब आ रहा है, फ्लोर टेस्ट का वक्त करीब आ रहा है। जल्दी जल्दी अब एक रिएक्शन कि क्या कुछ हो सकता है। संजय, छोटा छोटा रिएक्शन दीजिएगा। मैं ये समझना चाहती हूँ कि जो अभिषेक मनु सिंघवी और कपिल सिब्बल की मांग थी कि लाइव टेलीकास्ट हो, फ्लोर टेस्ट हो, डिवीजन ऑफ वोट हो और ओपन बैलेट के जरिए, ताकि बोम्मई जो जजमेंट है उसको उसको आप देखें, फिर एक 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 साफ साफ अगर कोई भी पार्टी के खिलाफ जाता है तो दल बदल कानून उन पर लगे। ये स्पष्टता की भी बात क्या supreme court आज जाहिर कर सकता है अपने फैसले के जरिए?
बिल्कुल उम्मीद तो यही है, जब लोकतंत्र होटलों के कमरों में कैद हो जाता है तो उस समय supreme court पर ही निगाहें आती हैं और supreme court मेरे ख्याल से सारी चीजें साफ कर देना चाहेगा कि इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग हो, इसके प्रक्रिया क्या होगी उसको बिल्कुल साफ कर देगा ताकि किसी को कोई कंफ्यूजन ना रहे। कोर्ट आखिर में ये पूछ लेता किसी को कोई शक, जैसे सेना में पूछते हैं किसी को कोई शक, सारे लोग कहते हैं बेशक। तो ऐसा कुछ शको शुभा कुछ भी ना हो, यानी कोई ऐसा लूप होल्स, कोई ऐसी दरार, कोई ऐसा छिद्र ना हो जिसका फायदा उठाया जा सके, जिससे शक का लाभ लिया जा सके। यानी ऐसे में लगता है कि कोर्ट अब सारी चीजें साफ कर देगा, या तो बोम्मई जजमेंट को लागू करने की बात कहेगा या फिर कोई दूसरा रास्ता, ऐसा रास्ता जिससे कि किसी तरह के कोई संवैधानिक, कोई कानूनी, किसी तरह का कोई फायदा ना उठा सके, कोई रोड़ा ना रहे इसमें।
ठीक है, ठीक है, हाँ सिन्हा जी, आप तो वकील बनकर एक बार बोलिए, आज जो आशुतोष जी ने सवाल पूछा था उसका भी जवाब दीजिए। कानून की बड़ी बड़ी किताबें आपके पीछे हैं, ये बताइए कि क्या सर्वोच्च अदालत की देश की ये चिंता नहीं है कि लोकतंत्र अगर इस तरह से होटलों में कैद है, विधायकों को बचाने की मुहिम है, जोड़ तोड़ की खुल के राजनीति हो रही है, स्पष्ट बहुमत आपके साथ नहीं है, उधर एन सी पी में विधायक दल का नया नेता चुन लिया है, इन सब के बीच क्या supreme court को भी इस बात की चिंता नहीं होगी कि आज हमारी तरफ से जो संदेश जाए वो ऐसा हो कि लोकतंत्र में पारदर्शिता आए, और ऐसे में ये तमाम बिंदु या फिर जो भी निर्देश दिए जाते हैं वो आपको परेशानी में डाल सकते हैं?
जी अंजना जी,
नहीं अंजना जी, जैसा मैंने कहा, भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरी। हमारा हमारा दायित्व भी है कि हम लोगों को एक सरकार दें। कॉन्स्टिट्यूशन भी ये इनविसेज करता है और supreme court के जजमेंट्स भी हैं कि
मेरे को
इनसे पूछना है।
सभी पा, पार्टीज को, जो सबसे बड़ी पार्टी है, गवर्नर को भी एक सरकार देने का, सरकार को, लोगों को एक चुनी हुई सरकार देने का आ, उनको इंडेवर, उनके एफर्ट्स करने हैं। और जहां तक ये प्रश्न आते हैं अंजना जी की विधायक ने किसको रखा है, विधायकों को तो N C P, Congress और शिवसेना ने बंधक बना के रखा है, तो ये प्रश्न तो उन लोगों से पूछा जाए तो बेहतर है।
तो बचा तो आपसे रहे ना।
जहां तक supreme court का प्रश्न है अंजना जी, जैसे हमारे मित्र संजय जी, हमारे विधायक तो हमारे विधायक तो सब अपनी अपनी जगह है भाई।
नहीं नहीं, उनका कहना है कि
जिसको जिसको ऐसा लगेगा कि हमारे विधायकों का नहीं है, देखिए ऐसा है, बंधक क्यों बना के रखा है, वो उनकी विधायकों की हो सकता है कोई और मंशा हो।
पैसा, बल, रसूख का इस्तेमाल करके आप उनके विधायकों को अपनी तरफ कर लेंगे, इसलिए डरे हुए हैं आपसे।
<laughs> देखिए देखिए ये डरे हुए हैं क्योंकि उनके मन में कुछ और डर है। उनको लगता है कि उनके विधायकों की जो उन्मुक्त राय है या जो इंडिपेंडेंट लाइन ऑफ थिंकिंग है वो अलग होगी और पार्टी कुछ और इंपोज कर रही होगी, तो इसका जवाब वो लोग देंगे, हम लोग इसमें नहीं पड़ रहे हैं। पर जहां तक भारतीय जनता पार्टी का प्रश्न है, भारतीय जनता पार्टी का हर एक विधायक अपने घर पे है और बाकी दूसरी पार्टियों का हर एक विधायक किसी ना किसी होटल या रिजॉर्ट में बंधक बना के रखा गया है।
ठीक है, आपकी बात पर एक बार गौर साहब कुछ बोलना चाह रहे हैं, मैं आ रही हूँ, एक सेकंड, एक सेकंड।
यही भारतीय जनता पार्टी और दूसरी पार्टियों में अंतर है। अब मैं supreme court पे आता हूं अंजना जी।
ठीक है गौर साहब, खुद ही बोलिए ना, फिर मुकुल रोहतगी जी से बुलवाइए कि हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द फ्लोर टेस्ट कराइए। अगर आप इतने ही आश्वस्त हैं कि आपके पास है और उनकी विचारधारा, उनकी सोच, उन्मुक्त विचार आपकी तरफ है, तो कराइए सर, जल्दी से खुद ही बोल दीजिए फ्लोर टेस्ट की बात।
देखिए फ्लोर टेस्ट का जहां तक प्रश्न है, हम तो खुद ही बोल रहे हैं कि फ्लोर टेस्ट होगा और फ्लोर टेस्ट में हम अपने नंबर सिद्ध करेंगे। और फ्लोर टेस्ट कब होगा ये गवर्नर को तय करना है। supreme court में लोग पिटीशन लेके गए हैं,
ठीक है, ठीक है गौर साहब,
देखिए
supreme court के सामने प्रश्न लंबित है, उनको तय करना है। फ्लोर टेस्ट के पहले अंजना जी स्पीकर का इलेक्शन होना है, विधायकों की ओथ होनी है और <clears throat> governor का जो है भाषण होना है।
अमन जी,
तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेसेस ले डाउन किए गए हैं और होते ही जैसे ही फ्लोर टेस्ट होगा हम अपना विश्वास मत में हम पूरी तरह से विश्वस्त हैं कि हम अपना सिद्ध करेंगे।
अमन जी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस तो लगातार ले डाउन होते रहे, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस तो लगातार होते रहेंगे, पर ऐसा कल क्यों दिखाई दिया कि सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता समय लेने के लिए कोर्ट से ये बात के लिए भी समय लेने की का प्रयास करते रहे कि फ्लोर टेस्ट में भी समय होना चाहिए। मुकुल रोहतगी जो भाजपा विधायकों को रिप्रेजेंट कर रहे थे वो भी लगातार कहते रहे कौन सी ऐसी जल्दी है फ्लोर टेस्ट कराने की।
नहीं, ऐसी बात नहीं है।
हाँ
तो ये जो बेचैनी थी, जो समय को टालने की प्रक्रिया थी, वो वो जो मांग रखी जा रही थी कि नहीं ये देर में होना चाहिए। और अंजना जी एक बड़ी मजेदार मजेदार बात मैं आपको शेयर करूं कि ये ये जो बेंच है जस्टिस रामन्ना
इसके
नहीं अंजना जी देखिए, नहीं मैं इसका जवाब देना चाहूंगा।
और जस्टिस संजीव खन्ना की लेड बेंच है।
प्रश्न पूछ के आप चले मत जाइए।
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं जा रहा, अभी अब आप थोड़ा सा सुन लीजिए।
सबसे पहले पिटीशन की मेंटेनेबिलिटी को क्वेश्चन किया गया।
धैर्य धैर्य कभी कभी सुनने के लिए आवश्यक होता है।
आपने स्वयं कहा कि पिटीशन बहुत फ्रिवलस थी।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।